महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख को ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े मामले में गिरफ्तार कर लिया है। इससे पहले अनिल देशमुख से प्रवर्तन निदेशालय ने 12 घंटे की पूछताछ की थी। पूछताछ में ईडी को पूर्व मंत्री की तरफ से संतोषजनक जवाब नहीं मिला। इसके बाद उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। पूर्व मंत्री को अब अदालत में पेश किया जाएगा।
इससे पहले वह अपने वकील के साथ सुबह करीब ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर दक्षिण मुंबई के बलार्ड स्टेट इलाके में स्थित एजेंसी के कार्यालय में आए थे। अधिकारियों ने बताया था कि केंद्रीय जांच एजेंसी महाराष्ट्र पुलिस प्रतिष्ठान में 100 करोड़ रुपए की कथित रिश्वत और वसूली मामले में की जा रही है। आपराधिक जांच के संबंध में धन शोधन रोकथाम कानून के तहत राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के इकहत्तर वर्षीय नेता के बयान दर्ज कर रही है। वसूली के आरोपों के कारण देशमुख को अप्रैल में इस्तीफा देना पड़ा था। इससे पहले ईडी की तरफ से पांच बार समन जारी किए जाने के बावजूद देशमुख पेश नहीं हुए थे। बाद में बॉम्बे हाई कोर्ट की तरफ से पिछले सप्ताह इन समनों को रद्द करने से इनकार करने के बाद वह एजेंसी के समक्ष पेश हुए थे। एनसीपी के नेता ने कहा कि उन्होंने बिना किसी डर या पक्षपात के केवल पारदर्शी और निष्पक्ष जांच की मांग की है। देशमुख की तरफ से जारी बयान में कहा गया था कि मैं इस तरह के निष्पक्ष अधिकारियों के सामने पेश होने और मेरे खिलाफ लगाए गए आरोपों के झूठ को उजागर करने के लिए उत्सुक हूं। मुझे उम्मीद है कि प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारी निष्पक्ष तरीके से कार्य करेंगे और जांच में मेरे सहयोग के बारे में शंकाओं को भी दूर करेंगे। कुछ निहित स्वार्थों द्वारा एक गलत कहानी, एक गलत धारणा बनाई जा रही है कि मैं प्रवर्तन निदेशालय के सामने पेश होने से बच रहा हूं। निसंदेह इस तरह का प्रचार बिल्कुल निराधार है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.